हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बिहार रॉक्स पे। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सहरसा रेलवे स्टेशन को रेलवे ने किस कदर सुंदर बनाने के लिए क्या सब कदम उठाए हैं, उन्होंने क्या नए नए कदम उठाए हैं जो मैं आपको आज बताऊंगा। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह कि यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय रेलवे अभी आधुनिकीकरण और साफ सफाई पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहा है और दोस्तों, भारतीय रेलवे पिछले पाँच वर्ष की तुलना में अपने रेलवे स्टेशनों को बहुत ज़्यादा सुंदर बनाने में सफल भी हुआ है और बिहार का ही Madhubani रेलवे स्टेशन अभी भारत का दूसरा सबसे सुंदर रेलवे स्टेशन है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं सहरसा स्टेशन के बारे में जो बताना है वो बता बताता हूँ। तो दोस्तों, सहरसा रेलवे स्टेशन को सुंदर बनाने के लिए अभी भारतीय रेलवे ने वहाँ पे कुछ मूर्तियाँ बिठाई हैं जिनका उद्घाटन सत्रह जनवरी को ईस्ट सेंट्रल रेलवे के उप महाप्रबंधक एल के त्रिवेदी द्वारा किया जाएगा। दोस्तों, अब मैं आपको सबसे खास बात जो बताने जा रहा हूँ इन मूर्तियों की, वह यह है कि इसको बनाने में रेलवे द्वारा एक रुपये का खर्च नहीं आया है। तो दोस्तों, अब आप, अब आप पूछोगे कि बिना रुपये खर्च किए यह कैसे बन गया। दोस्तों, मैं आपको मूर्तियाँ भी दिखाऊंगा जो रेलवे द्वारा बनाई गई है, कृपया पूरी वीडियो देखिएगा। दोस्तों, ये जो मूर्तियाँ बनाई गई हैं वह जो है पुराने इंजन जो थे रेलवे के पास, उन्हीं को तोड़ के बनाई गई हैं और उन्हीं को तोड़ के और उसी को पेंट वगैरह करके इसे बना दिया गया। ये जो मैं और दोस्तों, अब मैं आपको वो मूर्तियां दिखा रहा हूँ, चलिए एक एक करके हम वो मूर्तियां देखते हैं। पहली जो ये तस्वीर आ रही है यह एक सैनिक की है जो भारतीय रेलवे द्वारा सहरसा रेलवे स्टेशन पर बनाया गया है। इसे आप देख सकते हैं, इसमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे कुछ लोहे की रॉडों का इस्तेमाल किया गया है जो कि पुराने रेलवे इंजनों में होगा ही, और यहाँ पे एक बंदूक भी इसे दी गई है। तो चलिए दोस्तों, यह जो दूसरी इमेज आप देख रहे हैं इसमें मे, मेक इन इंडिया जो मोदी जी का इनिशिएटिव है भारत सरकार का, उसकी तस्वीर है और इसके दोनों तरफ दो तोप बनाई गई हैं जो आप देख सकते हैं। तोपों का जो टायर है वो भारतीय रेलवे के इंजन का टायर है और उसी के व्हील्स दिए गए हैं। और जो ये मेक इन इंडिया का स्टेयर बनाया गया है इसे इंजन के ही कंपोनेंट से बनाया गया है, यानी कि उसी मत वही जो मत घूमते रहते हैं उसी से ये बना हुआ है। तो चलिए दोस्तों, हम देखते हैं तीसरी तस्वीर कि तीसरी तस्वीर रेलवे ने किस तरह से खास बनाई है। दोस्तों, ये जो तीसरी तस्वीर आप देख रहे हैं ये भी एक सैनिक की है, लेकिन इसकी यह खासियत है कि इसे बंदूक नहीं दी गई है और जो है इसके कपड़ों को भी रेलवे ने चेंज किया है, जिससे ये पुराने जो पहले वाला सैनिक था उस उससे देखने में थोड़ा सा अलग लग रहा है। आप इसे देख सकते हैं, वह सैनिक थोड़ा झुका हुआ था लेकिन ये सैनिक पूरा उठ के खड़ा है और जैसे इस पोजीशन में इसे खड़ा किया गया है कि यह लोगों को लगे कि यह हमसे बात कर रहा है। चलिए दोस्तों, हम देखते हैं चौथी तस्वीर की चौथी कौन सी तस्वीर।
दोस्तों चौथी जो तस्वीर है उसमें सबको मिला के एक कर दिया गया। उसमें आप देख सकते हैं ब्लू वाला सैनिक भी है, रेड वाला सैनिक भी है और दोनों को एक साथ लगाया गया है। और जो मेक इन इंडिया और उसके बगल में जो तोपें दिख रही हैं आपको, वो भी एक साथ लगा दिया गया है। तो दोस्तों इसी तरह से रेलवे ने सहरसा को सुंदर, सहरसा रेलवे स्टेशन को सुंदर बनाने का काम किया, जिससे जो पर्यटक आते हैं या जो आम यात्री हैं उनको यहाँ पे आके थोड़ा अच्छा लगे। और जैसे दरभंगा रेलवे स्टेशन पे इंजन को बिठाया गया था, अब हो सकता है आने वाले समय में सहरसा में भी ऐसा हो जाए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट बॉक्स में बता दें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।